हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान सीईटी परीक्षा 2022। तो इसके संदर्भ में हम बात करने वाले हैं कि इसके एडमिट कार्ड है वो कब जारी होने वाले हैं, एग्ज़ाम डेट आप सबको पता है। तो एडमिट कार्ड के लिए अभी अभी एक नोटिस जारी हुआ है, तो इसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। इसमें देखो आज राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का एक नोटिस जारी हुआ है सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस को। तो इसमें दे रखा है देखो सीईटी आपकी जो ग्रेजुएशन लेवल की जो सीईटी है उसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर के विज्ञापन संख्या जीरो नौ दो हज़ार बाईस क्रमांक आठ सौ पिचहत्तर दिनांक इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस के द्वारा सम्मान पात्रता परीक्षा सीधी भर्ती परीक्षा 2022 के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए थे। इसके पश्चात संशोधित विज्ञप्ति क्रमांक एस पी वन दिनांक इकतीस दस दो हज़ार बाईस को जारी की गई थी। इसके अंतर्गत उक्तांकित परीक्षा का आयोजन निम्नांकित तालिका के वर्णित कार्यक्रमानुसार किया जाएगा। मतलब आपकी जो एग्जाम डेट है वो आप सबको पता है, फिर भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे देखो आपकी जो समान पात्रता परीक्षा सीईटी जो है स्नातक स्तर की, उसकी पहली जो पारी होगी वो सात एक दो हज़ार तेईस को सुबह नौ बजे से लेकर बारह बजे तक होगी। इसी दिन दूसरी पारी में आपका पेपर होगा वो ढाई बजे से लेकर शाम को साढ़े पाँच बजे तक होने वाला है। आठ तारीख को भी यही दोनों शिफ्ट में आपका पेपर होने वाला है। मतलब टोटल चार पारियों के अंदर आपकी जो ग्रेजुएशन लेवल की जो सीईटी है उसका पेपर होने वाला है। तो इसके अंदर हम एडमिट कार्ड की बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो आप, दिया हुआ है कि बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों को अलग से प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किए जाएंगे। उक्त परीक्षा के अभ्यर्थी दिनांक तीस बारह दो हज़ार बाईस से प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र बोर्ड की website W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in से यथाशीघ्र डाउनलोड कर ले। अभ्यर्थी अपने प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र website H T T P S dot slash requirement dot Rajasthan dot G O V dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने जो एडमिट कार्ड है वो 30 दिसंबर से आप डाउनलोड कर सकते हो। इसमें देखो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उनके बारे में और चर्चा करने वाले हैं यहाँ पे। इसके लिए देखो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपका जो टाइम है उसका आपको विशेष ध्यान रखना है। इसमें दे रखा है देखो, अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर निर्धारित परीक्षा समय से डेढ़ घंटे पूर्व अपनी उपस्थिति दे देवें ताकि तलाशी के उपरांत आप समय पर परीक्षा कक्ष में नियत स्थान पर बैठ सके। परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय से एक घंटे पूर्व तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति होगी। ठीक एक घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र का प्रवेश द्वार बंद कर दिया जाएगा। एवं इसके पश्चात किसी भी स्थिति में परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, इसलिए परीक्षार्थी समय का विशेष ध्यान रखें। मतलब आपको पेपर स्टार्ट होने से डेढ़ घंटे पहले अपने सेंटर पे पहुंचना है, क्योंकि आधे घंटे के अंदर आपकी जो एंट्री वगैरह का जो सारी जो फॉर्मेलिटीज होंगी वो पूरी होने के बाद एक घंटे बाद आपका जो सेंटर का गेट है वो बंद कर दिया जाएगा। अगर आप लेट होते हो तो उसके ज़िम्मेदार आप स्वयं होंगे, तो अपने समय का ध्यान रखते हुए अपने घर से जल्दी चलने का प्रयास करें। इसके अलावा देखो एक इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे और भी है, जिसमें देखो दे रखा है परीक्षा केंद्र पर परीक्षार्थी को मास्क लगा कर आना अनिवार्य है, बिना मास्क के परीक्षार्थी को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। तो आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। बाकी आपका जो एडमिट कार्ड होगा उस पर सारी आपकी जो ये पॉइंट लिखे हुए होंगे कि किन किन चीज़ों का आपका ध्यान रखना है। लेकिन इनमें आपको मैं बता दूं कि आपको डेढ़ घंटे पहले आपको सेंटर पे पहुंचना है, मास्क लगा के जाना है और बाकी आप सारे परिचित हो एग्जाम में किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो इस तरह से आपके जो एडमिट कार्ड है वो 30 दिसंबर को आपके साइट पे डाल दिए जाएंगे। आपकी S S O I D से भी आप डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ से अपनी जो R S S M S S B की जो साइट है तो इससे भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो इस तरह की अपडेट थी। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।